क्या सीमा तू आजकल इतनी उदास क्यों रहती है दीदी पापा जब से गुजर गया है न मेरे घर पर बहुत प्रॉब्लम हो रही है अकेली मम्मी क्या करेंगी भाई की पढ़ाई चद रही है और उपर से मैं इतनी दूर बहुत मुश्किल हो रही है सब कुछ तब तो घर के पास ट्रांसफर के लिए अपलाई करना चाहिए अपलाई तो किया था लेकिन दिक्कत हो रही है क्यों भई? क्या आफ़त आ गई? पास वाले जो गवर्मेंट आफिस है उसमें तबादले के लिए मैंने अपलाई किया था लेकिन अफसर लोग मुझसे पैसे माँग रहे है और धाई लाग रुपह मैं कहां से दू? धाई लाग? रिश्वत की आदत कहां से कहां ली जा रही है यार आओ तरून, बैठो क्या चल रहा है? तुम लोग कितना सीरियस क्यों हो? एक्चिली तरून, सीमा ने अपने होम टाउन के पास ट्रांसफर के लिए अरजी दी थी लेकिन तुम्हें पता है न? अपने डिपार्टमेंट में कैसे मगरमज बैटे गुए है? सीमा, तुम तो इसके बारे में कंप्लेन कर सकती हो कैसे? जब सबको पता चल जाएगा तब मेरे साथ क्या हो सकता है? तुम जानते हो ना दरून? सुनो, मैं समझाता हूँ. इस बरश्टाचार के बारे में तुम सेंट्रल विजिलन्स कमिशन में शिकायत कर सकती हो Public Interest Disclosure and Protection of Informers. पिटबी के तहट तुमारे शिकायत पर कारवाई होगी और तुमारा परीचाय किसी को पता नहीं चलेगा. आरे वार सिमा, ये तो कमाल है. तुम अपनी शिकायत दर्ज कर सकती हो और तुमारा नाम सामने भी नहीं आएगा. और रिश्वत खुर लोगों को अच्छा सबक मिलेगा. सिमा एक काम करो तुम आज ही चिठी लिखके कम्प्लेंज सब्मिट कर दो. फिर आगया के देखो, होता आएके. रिश्वत मांगना जुर्म है. अगर ऐसे ही जुर्म के शिकार आप लोग हैं, तो तुरन PIDPI के तहट अपना शिकायत दर्ज करें. लिफाफे के उपर PIDPI लिखना नव भूलें और अपनी शिकायत सेक्रेटरी सेंट्रल विजिलन्स कमिशन को अड्रेस करें. अधिक जानकारी के लिए www.cvc.gov.in पर लॉगिन कर सकते हैं.